इसका कोई क्रिमिनल केस आप पर होगा नहीं और आपकी भारत में की हुई सारी एक्टिवीटी को भी वैध्यता प्रदान की जाएं। समविधान की छटी अनुसी चीज में सुरक्सी छेत्रों के नागरिक नहीं बन सकते। इनर लाइन परमिट से सुरक्सी छेत्रों के नागरिक नहीं बन सकते हैं। उसको पढ़ लेती तो मालूम पढ़ता है इसमें कोई केम्प की प्रोविजन नहीं है। वो लोग नहीं आते। तो वो कहां जाएंगे क्या होगा उनका। करते हुए भी डरेंगे। को भी वहिधता प्रदान की जाएगे। तो किसी को डरने की जरुवत नहीं है। उनके पास extra rights होंगे या equal rights होंगे या कम rights होंगे। के नागरिक माने जाएंगे मेरा और आपके जितना ही अधिकार उनका होगा। एक और बात थी वो एक तो गलत फहिमी अप्रचार कहिए या जो भी है गया confusion ही कहिए कि असाम में CAA लागू होगा या नहीं होगा। और NRC और CAA ये इनका crossing है की नहीं इंटर इसके असाम में जो NRC की order हुए वो Supreme Court of India की इसका CAA से कोई लेंड देन नहीं है। आसाम नहीं देश के हर हिस्से में CAA लागू होगा। सिर्फ North East के राज्य जहां पर दो प्रकार के विशेशाधिकार उनको दिये गए हैं। वो विशेशाधिकार के तहद जो राज्य आते हैं उनको ही CAA नहीं होगा। एक Inner Line Permit का प्रोविजन है और सम्विदान की छठी अनुसुची में सामिल जन जाती एक शेत्र हैं। वो जो six schedule में वो जमू कश्मीर के कुछ इलाके, राजस्थान के कुछ इलाके, हिमाचल के कुछ इलाके आते हैं उसमें। वहाँ नहीं लागू होगा, बाकि सब जगे लागू होगा। पर लोग नहीं जानते ना क्योंकि कुछ साल वो यहां हैं, कुछ साल और यो ट्राइबल इलाके हैं, उनका जो composition है, वो बदलेगा नहीं C.A. की वज़े से। जरा भी नहीं बदलेगा। ट्राइबल composition और उनके अधिकार को हम जरा भी dilute नहीं कर रहे हैं। हमने act में ही provision कर दिया है, कि जहां पर भी inner line permit है, और जहां समीदान की छठी सूची में जो क्षेत्र सामिल किये गए, इन पर वहां पर C.A. नहीं लागू होगा। पर वहां के address वाला application भी एप में upload ही नहीं होता है। तो लागू होने का सवाल ही नहीं आता है। और act में ही provision है, मगर हमने application में भी वो area को exclude कर दिया है। कोई apply करेगा भी वो वहां से, तो नहीं, एप ही नहीं खुलेगा। पर वो कहीं और जाके apply कर सकता है। तो वो भारत के नागरिक तो वो नहीं सकते हैं। आपने कहा हर जगा लागू होगा। केरल, तमिलनाडू, पस्चिम, बंगाल। इन तीनों राजों ने कहा है कि हम यहाँ पर लागू नहीं होने देंगे। क्या उनके पास यह अधिकार है कि वो लागू नहीं करने देंगे। वो भी समझ रहे हैं कि उनको अधिकार नहीं है। हमारे समविधान के अनुच्छेत 11 में संसद ने नागरिक्ता के बारे में कानून बनाने का अधिकार केवल और केवल भारत की संसद को दिया गया है। एक कैंद्र का विशय है, कैंद्र और राज्यों का साजा विशय नहीं है। तो नागरिक्ता के बारे में कानून और कानून का इंप्लिमेंटेंटेंशन वो दोनों हमारे समविधान की 241 अनुच्छेत के माध्यम से इसको सेड्यूल 7 में डाला गया है। जो कैंद्र के, इसकी तमाम सक्तिया कैंद्र को दी गई है। के बाद सब कोपरेट करेंगे। यह पुलिटिक्स के लिए गलत प्रचार कर रहे हैं एपीस्मेंट की पुलिटिक्स करेंगे। मतलब बंगलादेश, अफगानिस्तान, पाकिस्तान के जो शर्नार्थी हैं, क्या वो तमिलनाडू में गए हैं? वहाँ पर मतलब स्टैलिन इसको इतना बड़ा शर्नार्थी है। प्रचार के एंगलादेश, यज टूपर्नार्थी हैं, क्या वो तमिलनार्थी हैं, आफगान।